साथियों, हमारे देश का दुर्भाग्य रहा कि रेलवे जैसी महत्वपूर्ण व्यवस्था जो सामान्य मानवी के जीवन का इतना बड़ा हिस्सा है, उसे भी राजनीति का अखाड़ा बना दिया गया था।
बुधवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राजस्थान को पहली वंदे भारत एक्सप्रेस की सौगात दी। पीएम ने इस सौगात के दौरान पूर्व रेल मंत्रियों के कार्यकाल के भ्रष्टाचार को लेकर तंज कसा, जिसको लेकर CM ashok gehlot ने अपने अंदाज में जवाब दे दिया। पहले सुन लीजिए पूर्व रेल मंत्रियों पर पीएम का वो भाषण।
साथियों, हमारे देश का दुर्भाग्य रहा कि रेलवे जैसी महत्वपूर्ण व्यवस्था जो सामान्य मानवी के जीवन का इतना बड़ा हिस्सा है, उसे भी राजनीति का अखाड़ा बना दिया गया था। आजादी के बाद भी भारत को एक बड़ा रेलवे नेटवर्क मिला था, लेकिन रेलवे के आधुनिकीकरण पर हमेशा राजनीतिक स्वार्थ हावी रहा। राजनीतिक स्वार्थ को देखकर तब यह तय किया जाता था कि कौन रेल मंत्री बनेगा, कौन नहीं बनेगा। राजनीतिक स्वार्थ ही तय करता था कि कौन सी ट्रेन किस स्टेशन पर चलेगी। राजनीतिक स्वार्थ ने ही बजट में ऐसी ऐसी ट्रेनों की घोषणा करवाई जो कभी चली ही नहीं। हालत ये थी कि रेलवे की भर्तियों में राजनीति होती थी, बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार होता था। हालत ये थी कि गरीब लोगों की जमीन छीनकर उन्हें रेलवे में नौकरी का झांसा दिया गया। देश में मौजूद हजारों मानव रहित क्रॉसिंग को भी अपने ही हाल पर छोड़ दिया गया था। रेलवे की सुरक्षा, रेलवे की स्वच्छता, रेलवे प्लेटफॉर्म की स्वच्छता, सब कुछ नजरअंदाज कर दिया गया था। इन सारी परिस्थितियों में बदलाव 2014 के बाद से आना शुरू हुआ है।
पीएम के इस भाषण पर मुख्यमंत्री ashok gehlot ने ट्वीट कर लिखा, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के भाषण पर मेरी प्रतिक्रिया। CM गहलोत ने अपने ट्वीट के लेटर में पहले तो 2014 से पूर्व के सभी रेल मंत्रियों के नाम लिखे, फिर लिखा, सभी के कार्यकाल के फैसलों को भ्रष्टाचार एवं राजनीतिक स्वार्थ से प्रेरित बोलना दुर्भाग्यपूर्ण है। रेलवे का महत्व कम करने का प्रयास तो आपने अपने कार्यकाल में अलग रेलवे बजट को समाप्त कर किया है।
आज अगर आधुनिक ट्रेन चल पा रही है क्योंकि डॉक्टर मनमोहन सिंह जी ने वित्त मंत्री के रूप में 1991 में आर्थिक उदारीकरण किया और नई तकनीक को भारत में विकसित होने का अवसर दिया। पूरी दुनिया में समय के साथ टेक्नोलॉजी एडवांस हुए हैं, जिनसे भारत में भी नई तकनीक आई है और रेलवे में सुधार हुए हैं। ये कहना उचित नहीं है कि रेलवे में विकास कार्य 2014 के बाद हुए हैं। आज आपका भाषण पूरी तरह 2023-24 के विधानसभा एवं लोकसभा चुनावों को देखते हुए दिया है। ये भारतीय जनता पार्टी के चुनावी एजेंडे के रूप में था। मेरा ये मानना है कि आपकी ऐसी टिप्पणियां प्रदेशवासियों एवं देशवासियों के गले नहीं उतरेगी। पीएम मोदी और उसके जवाब में CM गहलोत के जवाब के बाद गुरुवार को रोजगार मेले में पत्रकारों से बात करते हुए रेल मंत्री ashwini vaishnaw ने पलटवार करते हुए कहा, वो भी सुन लीजिए।
ये किसी का फ्रस्ट्रेशन बोल रहा है। मोदी जी ने बहुत स्पष्ट तरीके से कहा था कि मैं आपको धन्यवाद देना चाहता हूं कि आप ऐसी राजनीतिक उठापटक के बावजूद विकास के कार्यक्रम में आए। ये कहा था मोदी जी ने। जो उन्होंने कहा था लैंड फॉर जॉब स्कैम की बात कही थी, वो एकदम स्पष्ट तौर पे आज डेटा है, एविडेंस है, फैक्ट बेस्ड है। जिस तरह का कुछ रेलवे मंत्रियों ने करप्शन के नए मापदंड बनाए थे वो जग जाहिर है, उसके लिए बोलने की कोई बात नहीं है, वो सबको पता है। और जो आज आप 2014 से आज तक का आप परिवर्तन देख रहे हो, आप मुझे बताओ, आप सब के सब ट्रैवल करते हो, रेलवे स्टेशनों की व्यवस्था आप देखते हो, साफ सुथरे हैं कि नहीं? है साफ सुथरे, आप सबके आंखों में हाँ दिख रहा है। ट्रेन टाइम पे चल रही है, ज्यादा गाड़ियां बढ़ी है, ज्यादा नई पटरियां बनने लगी। एक पिछला साल ही देख लो, पिछले साल में 5000 किलोमीटर की नई पटरियां लगी है, यानी 14 किलोमीटर प्रतिदिन। आज पीएम साहब ने आप सबके सामने उदाहरण रखा।
राजस्थान में इसी साल के अंत में विधानसभा के चुनाव होने हैं। ऐसे में पहले पीएम मोदी, फिर CM गहलोत, अब रेल मंत्री का बयान क्या विधानसभा के चुनावों पर असर करेगा? आपको बता दें, राजस्थान में अभी से ही कांग्रेस में मुख्यमंत्री की रेस शुरू हो गई है, फिर चाहे वो बीजेपी हो या कांग्रेस। कांग्रेस ने जहां CM गहलोत के चेहरे और उनकी योजनाओं पर चुनाव में जाने का दम भर रही है, वहीं बीजेपी ने पीएम मोदी के चेहरे और उनकी योजनाओं के दम पर चुनाव मैदान में उतरने का फैसला किया है।